हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका यूरेका इन्फो चैनल पर। और आज जो है मैं आपको यहाँ पे टॉप टेन एजेंसीज़ जो कि स्पेस से रिलेटेड हैं, जैसे कि भारत में ISRO है जिसे ISRO भी नॉर्मली कहा जाता है, यूएसए में नासा है, तो उनके बारे में बात करेंगे। ये देखिए, जैसे कि आप ये लोगो देख रहे हैं, जैसे कि ऊपर नासा लिखा हुआ है और यहाँ पे ईएसए है, जाक्सा है जापान का जो है, ISRO है जो कि इंडिया का है। तो इनके बारे में अच्छे डेप्थ में विद डिटेल बात करेंगे कि किसकी क्या रैंकिंग है और कौन नंबर वन पे है। तो यह एक टॉप टेन सीरीज़ है, आप इस वीडियो को आखिरी तक देखें, आपको मज़ा आएगा। दसवें नंबर पे जो स्पेस एजेंसी है, अंतरिक्ष से संबंधित जो संस्था है, इसका नाम है national centre for space studies, जो कि उन्नीस इसका गठन जो है उन्नीस सौ इकसठ में किया गया था और ये फ्रांस की सर्वोच्च संस्था है अंतरिक्ष मामलों से संबंधित। और इसका जो हेडक्वार्टर है वो जो है एले de France है, जो कि पेरिस में एक जगह है, जो पेरिस जो फ्रांस की राजधानी है वहाँ पर स्थित है। ये दसवें नंबर पे है। और हमारा जो नौवें नंबर पे जो स्पेस एजेंसी है वो है इटालियन स्पेस एजेंसी, जिसका गठन जो है 1988 में किया गया था और इसका हेडक्वार्टर जो है रोम की, रोम जो कि इटली में है और रोम जो है टाइबर नदी पे स्थित है और उसी के पास ही ये एजेंसी बनाई गई है। और इस एजेंसी का कोलैबोरेशन जो है ईएसए, जो कि यूरोपियन स्पेस एजेंसी और नासा के साथ भी कसीनी जैसे कसीनी जैसे बड़े प्रोजेक्ट में किया गया है, जो कि एक्सोप्लैनेट और उनके पढ़ाई में काफ़ी मदद करता है उनकी स्टडीज़ में। और अगला जो हमारा जो स्पेस एजेंसी है जो आठवें नंबर पे है वो जर्मनी की स्पेस स्पेस एजेंसी है और इसका नाम है जर्मन एरो स्पेस सेंटर, जो कि जर्मनी में है। और इसको फॉर्म किया गया था, यानी कि गठन किया गया था उन्नीस सौ उनहत्तर में। हेडक्वार्टर जो है इसको कोलोग्ने है, जो कि जर्मनी में है। और इसी स्पेस एजेंसी को डीएलआर के नाम से भी जाना जाता है। डीएलआर दरअसल एक जर्मन शब्द जर्मन शब्द का संक्षिप्त है, ये शॉर्ट फॉर्म है डीएलआर। और हमारा जो अगला अगले अगली जो स्पेस एजेंसी है उसमें जो हमारा आएगा उसका नाम है Japan aero space exploration agency, जिसे नॉर्मली जाक्सा के नाम से भी जाना जाता है। और जो है इस इसका गठन जो है उन्नीस सौ तिरानवे में किया गया था। और ये जो है इसका जो हेडक्वार्टर है वो चोफू टोक्यो में है, जो जापान की राजधानी है। और अगला जो है, अब जो हम ये छठवें नंबर पे जिस स्पेस एजेंसी को देख रहे हैं ये गवर्नमेंट की एजेंसी नहीं है, यानी कि ये एक प्राइवेट एंटिटी है, इसका एक पर्टिकुलर मालिक है। इससे पहले की एजेंसियां जो रही हैं दस नौ सात आठ पे, और जो आने वाली एजेंसियां हैं उनमें कहीं ना कहीं कि उसके जो स्टेक्स हैं, यानी कि जो अधिकार हैं वो गवर्नमेंट के पास हैं। ये जो है एक तरीके की प्राइवेट कंपनी है। इंडिया में भी इसी तरह की कंपनी है जिसका नाम है इंडस, इंडस करके नाम है कंपनी का।
और इस कम ये कंपनी जो है, जो स्पेस एजेंसी है, जिसका नाम स्पेस एक्स है, इसके मालिक जो हैं एलन मस्क हैं और इसका जो है गठन जो है 2002 में किया गया। तो हॉथॉर्ने कैलिफोर्निया में एक जगह है जहाँ पर इसका हेडक्वार्टर है और ये private American aerospace manufacturer and space transportation service provider company है, यानी कि स्पेस से संबंधित जितने भी गतिविधियाँ होती हैं उ, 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 उसमें जो है अपना काम सहयोग करने के लिए जो है ये एक तरीके की प्राइवेट कंपनी है जिसका मालिकाना हक एक व्यक्ति के पास है, जिसका जिसका नाम है एलन मस्क। और जो पाँचवें नंबर पे जो स्पेस एजेंसी है यानी कि अंतरिक्ष संस्था है वो है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, जिसे नॉर्मली ISRO के नाम से जाना जाता है। लेकिन जब हम किसी का शॉर्ट फॉर्म <clears throat> में नाम लेते हैं तो हमें इस तरीके से नहीं बोलना चाहिए, तो I S R O ही सही है तरीका बोलने का। तो जो इसका जो गठन है वो उन्नीस सौ बासठ में डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी के तहत की गई थी। जवाहरलाल नेहरू तब जो है इसके अध्यक्ष थे और ये उनका टेन्योर था। और बाद में जो है इसे विवेक साराभाई जो हैं, जो कि यहाँ के महान वैज्ञानिक रहे हैं, उन्होंने जो है I S R O का उन्नीस सौ उनहत्तर में पूर्ण रूप से, जो कि आज हमें वर्तमान में जैसा दिखता है उस तरीके से उसका गठन किया गया था। और इसका जो हेडक्वार्टर है वो बेंगलुरु में है, कर्नाटक की राजधानी में। और जो इसका लोगो है, ये जो आप देख रहे हैं लोगो, ये भगवा कलर में और ये ब्लू कलर में जो है, इसको जो है अडॉप्ट किया गया था 2002 में। और करंट टाइम में जो इसके चेयरमैन है वो के सिवान है। और इसके बहुत बड़े-बड़े अभी प्रोजेक्ट भी चल रहे हैं। आने वाले टाइम में जो है मानव को जो है अंतरिक्ष में उतरने का भी प्रोग्राम सेट किया जा रहा है। और जो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन का जो एनुअल बजट है वो 1.5 बिलियन है। और वर्तमान में जो स्पेस व्यापार है, यानी कि स्पेस जो कम कमर्शियल क्षेत्र है, उसके मामले में भारत का एक बड़ा नाम है I S R O के वजह से। और अगला जो हमारा स्पेस एजेंसी है उसका नाम है रशियन फेडरल स्पेस एजेंसी, जो कि चौथे नंबर पे है। और इसे जो है रॉस रॉस्कोस्मोस भी कहते हैं। ये रशियन शब्द से प्रेरित है और जो इसकी गठन है उन्नीस सौ बानवे में की गई थी। लेकिन ये जो है काम पहले से कर रहा है, क्योंकि यूएसएसआर तो 1945 के बाद से ही बहुत तेज़ी से एक्टिव हो गया था और अंतरिक्ष के मामले में उनकी बहुत बड़ी बड़ी उपलब्धियाँ रही हैं। स्पुतनिक के तौर पे यूरी गागरिन और तेलेतीना तेरेस्कोवा जैसे यानी प्रतिष्ठित एस्ट्रोनॉट के तौर पे भी रशिया का एक बाकी बहुत ही बड़ा नाम रहा है और वर्तमान में भी इनके कई बड़े बड़े प्रोजेक्ट चल रहे हैं।
अब जो हमारा अगला space एजेंसी है वो तीसरे नंबर पे है, ये यूरोपियन space एजेंसी है। अब यूरो यूरोसियन यूरोपियन space एजेंसी से सीधा से मामला है कि ये कई देशों को मिला के, यानी कि इसके 22 मेंबर हैं और इसका गठन जो है यूरोपियन यूनियन के तहत, जो कि यूरोप में एक शासन प्रणाली का तरीका है, इसका गठन जो है 1975 में किया गया था और इसका हेडक्वार्टर जो है वो है पेरिस में, पेरिस जो है फ्रांस में। अब नंबर दो पे जो space एजेंसी आएगी वो उसका नाम है China national space agency administration, जिसे सी एन एस से भी कहा जाता है और इसका गठन जो है उन्नीस सौ तिरानवे में किया गया था। हाइदियान करके एक जगह है बीजिंग, जो कि कैपिटल है चाइना की, वहाँ पे जो है इसका जो हेडक्वार्टर है। और चाइना space एजेंसी का सबसे बड़ा अचीवमेंट ये है कि इनके पास उतना बड़ा space एजेंसी नहीं है जितना कि ई एस ए और सी एन एस और NASA को मिला के जितना उनका जितना बड़ा space एजेंसी वो स्पेस स्टेशन है उतना इनका बड़ा नहीं है, लेकिन इनके पास भी अपना खुद का एक पर्सनल स्पेस स्टेशन है जो कि लियो में होता है, जिसको लोअर अर्थ ऑर्बिट बोलते हैं, जो कि 400 किलोमीटर के रेंज का एरिया होता है जहाँ पर ये सेट किया जाता है। और जो हमारा फाइनली नंबर वन पे है वो एज़ यूजुअल सभी लोग जानते हैं कि नंबर एक पे कौन होगा, national aeronautics and space administration, जिसे नॉर्मली NASA के नाम से जाना जाता है और ये अमेरिका की सर्वप्रतिष्ठित space एजेंसी है, यानी कि अंतरिक्ष संस्था है, अंतरिक्ष के मामलों में काम करने वाली। तो जो इसका जो गठन है वो उन्नीस सौ अट्ठावन में किया गया था और डी डी आइजनहावर जो कि अमेरिका के राष्ट्रपति रहे हैं, और इनके बारे में सबसे बढ़िया बात जानने के बारे में ये है कि वो अमेरिका के पहले राष्ट्रपति रहे हैं जिन जिन्हें भारत आने का सौभाग्य प्राप्त हुआ था। और जो इसका हेडक्वार्टर है टू इंडिपेंडेंस स्क्वायर, जो कि वाशिंगटन डीसी यानी कि डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया, अमेरिका में पचास राज्य हैं तो वहाँ पे जो एक है कोलंबिया जो स्टेट है वहाँ पे पर्टिकुलर जगह है वाशिंगटन डीसी, वहाँ पे ही इसका हेडक्वार्टर है। तो ये आपकी रही space एजेंसी का टॉप टेन काउंटडाउन था। Thank you, thank you for watching my video.